nagpur शहर के मुख्य बाजार इतवारी इलाके के खापरपुरा में एक इत्र के गोदाम में सुबह तड़के आग लग गई। दमकल विभाग की आठ गाड़ियों के मौके पर पहुंचने और आग पर काबू पाने के बाद एक बड़ा हादसा टल गया।
इस घटना में एक लड़की की मौत हो गई है, जबकि तीन अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इनमें से दो की हालत गंभीर है। हादसे में प्रवीण बाखड़े उम्र 40 साल, उनकी पत्नी प्रीति बाखड़े उम्र सैंतीस साल, बेटी अनुष्का उम्र 17 साल और बेटा सार्थक बाखड़े उम्र 15 साल गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। उन्हें अस्पताल में ले जाया गया है। वहीं इलाज के दौरान अनुष्का की मौत हो गई है। बाखड़े पति पत्नी की हालत गंभीर है। बाखड़े ने कुछ साल पहले ग्राउंड फ्लोर का गोदाम किसी को बेच दिया था और मिली जानकारी के मुताबिक प्रवीण बाखड़े की इतवारी के खापरीपुरा इलाके में रेणुका नॉवेल्टी नाम से दुकान है और वह अपने परिवार के साथ वही दुकान पर रहता है। बुधवार तड़के जब पूरा परिवार सो रहा था तो ग्राउंड फ्लोर पर स्थित गोदाम में शॉर्ट सर्किट से आग लग गई। देखते ही देखते आग ने पूरी बिल्डिंग को अपनी चपेट में ले लिया। इसी दौरान परिवार का एक सदस्य जाग गया और आग देखकर चीख पुकार मच गई। शोर सुनते ही आसपास के लोग बाहर आ गए। इसकी सूचना तुरंत अग्निशमन विभाग को दी गई। घटना की जानकारी मिलते ही दमकल विभाग के अधिकारी आठ गाड़ियों के साथ मौके पर पहुंचे। गोदाम में परफ्यूम और चप्पलें रखी हुई थी और प्लास्टिक का सामान होने के कारण आग बुझाने और फंसे हुए लोगों को निकालने में काफी दिक्कत आई है। ऐसे में फायर ब्रिगेड घर के अंदर पहुंची। अंदर फंसे चार लोगों को बाहर निकाला गया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।